हलो स्टूडेंट्स आज डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर्चर्ज में हम फेलियर ऑफ बोल्टेड जॉइंट्स पढ़ेंगे तो बोल्ट क्या होता है? बोल्ट एक मेटल पिन होती है जिसका एक हेड होता है एक शैंक होता है शैंक के उपर थ्रेड्स बने होते हैं और उस थ्रेड पे नट कसा जाता है थ्रेड्स इसलिए बने होते हैं ताकि वो रिसीव कर ले अब बोल्टेड जॉइंट्स steel structure में compression member होते हैं tension member होते हैं flexural member होते हैं इन सब को join करने के लिए bolts की आफशकता पड़ती है या welding की आफशकता पड़ती है या पहले अपन rivets या pin यूज़ करते थे आजकल ज़्यादा तर जगे अपन या तो bolts यूज़ करते हैं या अपन welding यूज़ करते हैं अब bolted joints जो होते हैं जनरली पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि दो प्रकार के bolted joints होते हैं एक होता है lap joint एक होता है butt joint तो आज हम पढ़ेंगे failure of bolted joint तो छे तरीकों से bolted joint fail हो सकता है पहला है shearing failure of bolts दूसरा है bearing failure of bolts तीसरा है bearing failure of plates चौता है tension failure of bolts पाँचवा है tension failure of plates एंड छटा है block shear failure अब ये क्या होते हैं force कैसे act करती है failure किस प्रकार से होता है ये अपन diagram की सायता से समझेंगे पहला है shear failure of bolts अब ये दो plates हैं ये overlap कर रही हैं एक दूसरे को bolt या कसा हुआ है एक force यहाँ पे अपनने लगाई दूसरी force इधर अपनने लगाई इन forces के कारण यहाँ पे shear stress डवलप हुआ और ये plate forces के कारण slip होंगी slip होंगी यह shear stress डवलप होगा और shear force डवलप होगी और जब ये shear force जो bolt की shear capacity है उससे ज़्यादा हो जाएगी तो जो bolt होगा वो will break into pieces टुकडों में बढ़ जाएगा तो इस तरह के failure को जब bolt के टुकडे हो जाए उसको कहते हैं shear failure of bolts दूसरा है अपना bearing failure of bolts bearing failure में क्या होता है जब plate और bolt दोनों लगे वे होते हैं और plate और bolt के द्वारा कसा जाता है तो जो कमजोर है अगर bolt कमजोर है तो bolt fail हो जाएगा अगर plate कमजोर है तो plate fail हो जाएगा जिन्दगी का भी यह rule है जो कमजोर होता है वो तूट जाता है fail हो जाता है तब इसमें bearing failure of bolts में क्या है यह देखिए यह bolt है यह plate है यहां से अपनने एक force लगी यहां force लगी तो suppose bolt अपना या तो low grade steel का बना हुआ है या उतना मजबूत नहीं है तो crushing हो जाएगी इस portion में जो bolt की half circumference है तो crushing will take place around half circumference of bolt यह crushing हो जाएगी और इस crushing के कारण bolt fail हो जाएगी next है bearing failure of plates अब इसमें bolt suppose बना हुआ है high grade steel का plate suppose बनी हुई है low grade steel की plate suppose कमजोर है तो इन forces के कारण यहां पे ripples डवलप हो जाएगी और ripples डवलप होने के बाद यहां crushing हो जाएगी और crushing के कारण plate fail हो जाएगी और इसको कहते है bearing failure of plates next है tension failure of bolts अब यह वाला आप diagram देखिए इधर से एक force लग रही है इधर से एक force लग रही है यह दो tensile forces लग रही है तो सारा stress का concentration इस bolt पे हो गया और bolt कमजोर है plate के comparison में तो इस concentration of stress के कारण bolt का या tensile failure हो जाएगा next है tensile failure of plates tensile failure को अपन tearing भी बोलते हैं यह वाला diagram देखेंगे यह force इधर लग रही है tension tension मतलब खिचाओ और इस खिचाओ के कारण क्या होगा plate tearing में फेल हो जाएगी कैसे फेल हो जाएगी plate tearing में यह यहां से फेल हो गई यह यहां से फेल हो गई तो यह plate कैसे फेल हो गई यह plate tearing में फेल हो गई इस portion पे tear हो गया और यह tear tensile forces के कारण generate हुआ next है अपना last sixth block shear failure में क्या होता है यह फोर्स यहां लग रही है और पूरा का पूरा ब्लॉक आफ माटीरियल विदिन दा बोल्टिड एरिया ब्रेक अवेज फ्रॉम दा रिमेंडर एरिया एक पूरा ब्लॉक आफ माटीरियल तूटके अलग हो जाता है यह देखिए इसमें यह फोर्स यहां एक इसमें एक plane पे तो share stress develop हो जाते है और जो plane उसके perpendicular रहती है वहाँ पे tensile stresses develop हो जाते हैं उसके कारण एक पूरा block of material बाकी area से तूटके अलग होता और इसको बोलते है block share failure तो ये सारे failure पे exam में एक short note आ सकता है कि failure of bolted joint पे short note लिखो तो इस पूरा का पूरा आपको diagram समेथ explain करना है पूरे के पूरे number milling Thank you students